हेलो दोस्तों, हम इस वीडियो में देखेंगे कि कैसे हम PHP 7.4.10 जो करंट वर्जन है उसको Windows 10 ऑपरेटिंग सिस्टम पर Install कर सकते हैं। Install करने के लिए सबसे पहले हम डाउनलोड करेंगे PHP को। उसके लिए अपने फेवरेट ब्राउज़र पे जाइए, हम क्रोम पे जाएंगे, आप कोई भी ब्राउज़र यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे जाते ही सर्च में PHP लिखिए, एंटर प्रेस कीजिए। अब यहाँ पे देखिए ऑफिशियल वेबसाइट है ये php.net, इस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करते ही देखिए यहाँ पे डाउनलोड्स लिखा है। डाउनलोड्स के बाद देखिए हमें विंडोज़ पे Install करना है, तो उसके लिए विंडो डाउनलोड करेंगे, विंडोज़ उसके लिए विंडोज़ वर्जन डाउनलोड करेंगे, इस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करते ही देखिए करंट वर्जन आ गया PHP 7.4.10। यहाँ पे आप देखेंगे दो तरह के वर्जन गिवन है, नॉन थ्रेड सेफ और थ्रेड सेफ। हमेशा थ्रेड सेफ डाउनलोड कीजिएगा आप। नीचे जाइए, ये देखिए यहाँ पे x64 लिखा है, मतलब ये 64 बिट OS के लिए है। अगर आपको चेक करना है आपका विंडोज सिस्टम 64 है या 32 बिट है, स्टार्ट पे जाइए, सिस्टम लिखिए, सिस्टम इंफॉर्मेशन पे क्लिक कीजिए। क्लिक करते ही देखिए सिस्टम इंफॉर्मेशन आ गई। यहाँ पे सिस्टम टाइप देख लीजिए, अगर x64 है, x64 है तो मतलब आपका यही है 64 बिट इंस्टॉलर। अब इस पर आपको क्या करना है, ये जिप फाइल है, इसको डाउनलोड करना है। ये चौबीस पॉइंट चौरानवे एम बी की है, इस पर क्लिक करते हैं डाउनलोड करने के लिए। अब यहाँ देखिए डाउनलोड शुरू हो गया है। तो दोस्तों देखिए डाउनलोड हो गया है ये जिप फाइल। अब शो इन फोल्डर पे क्लिक कीजिए, ये हमारे डाउनलोड्स फोल्डर में जाएगा। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों जिप फाइल आ गई, राइट क्लिक कीजिए, कॉपी करेंगे हम इसको। अब हम कहाँ पे इसको Install करना है वो देखेंगे। हम सी ड्राइव पे क्लिक करते हैं, प्रोग्राम फाइल्स, यहाँ पे इसको पेस्ट कर दीजिए, कंटिन्यू, पेस्ट हो गया। अब राइट क्लिक कीजिए, एक्सट्रैक्ट टू फोल्डर। अब देखिए ये आ गया हमारा। इस पर हम डबल क्लिक करेंगे और देखेंगे सारी फाइल्स आ गई PHP वाली। बैक पे क्लिक कीजिए। अब इसका हम नाम चेंज कर देते हैं, ये हमने कर दिया। अब हमारा वर्जन आ गया पूरा। अब क्या करना है, अभी कंप्लीट नहीं हुई इंस्टॉलेशन, अभी हम इसका पाथ सेट करेंगे। उसके लिए स्टार्ट पे जाइए, लिखिए एनवायरनमेंट वेरिएबल्स। लिखते ही देखिए ये आ गया edit system environment variables, click कीजिए। अब यहाँ पे देखिए एडवांस टैब है, उसमें जाइए, एनवायरनमेंट वेरिएबल्स पे क्लिक कीजिए। अब यहाँ पे देखिए एनवायरनमेंट वेरिएबल्स आ गए। यहाँ पे दो तरह के एनवायरनमेंट वेरिएबल है, पहला सिर्फ अमित यूजर के लिए सिस्टम के और दूसरा सिस्टम वेरिएबल है। ये सिस्टम वेरिएबल इस सिस्टम के सारे यूजर्स के लिए कर देगा, तो हम इसी पे पाथ सेट करेंगे। अब देखिए यहाँ पे आपको सर्च करना है पाथ, ये रहा हमारा, इस पे हम डबल क्लिक करेंगे।
देखिए सारे पाथ आ गए यहाँ पे। अब यहाँ पे हमको पाथ सेट करना है, उसके लिए हम क्या करेंगे, हमको पहले पाथ चाहिए तो यहाँ वापस जाएंगे, डबल क्लिक करेंगे, यह हमारा installation पाथ सेलेक्ट किया, राइट क्लिक कॉपी कर लिया। अब इसको मिनिमाइज करते हैं। अब देखिए यहाँ पे क्या करना है, वापस आ गए हम एनवायरनमेंट वेरिएबल्स में, न्यू पे क्लिक करते हैं। न्यू पे क्लिक करते बस आपको ये पाथ राइट क्लिक पेस्ट करना है। बस पेस्ट करते ही अब देखिए पाथ यहाँ पे आ गया 7.4.10, जो कि हमारा सेम पाथ था ये वाला। अब देखिए ओके पे क्लिक कीजिए, फिर से ओके पे क्लिक कीजिए और आखिर में ये वाले पे भी ओके पे क्लिक कीजिए। अब चेक करते हैं, वेरीफाई करते हैं कि सही से Install किया है कि नहीं। बहुत ही आसान है, स्टार्ट पे जाइए, CMD लिखिए, right click, run as administrator, यहाँ पे लिखते हैं PHP hyphen V, V का मतलब वर्जन होता है। अब एंटर प्रेस करेंगे, एंटर प्रेस करते ही जब अगर ये आ जाए मतलब आपने सही से Install कर लिया है। ये देखिए वर्जन लिखा है 7.4.10 करंट वर्जन, यहाँ पे लिखा है डेट, ये डेट कौन सी डेट है जब रिलीज हुआ था ये वर्जन। यहाँ पे कॉपीराइट जेन टेक्नोलॉजी जो कि इनका है, मतलब आपने सही से Install कर लिया PHP। तो दोस्तों हमने इस वीडियो में देखा कि कैसे हम PHP 7.4.10 download और Install कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को Subscribe करना ना भूलें। धन्यवाद।